सुप्रभात बच्चों, मैं सीता पाराशर रावल पब्लिक स्कूल की तरफ से आप सबका स्वागत करती हूँ। आशा है आप सब अपने घरों में होंगे और स्वस्थ होंगे। इस वीडियो के द्वारा आज हम पढ़ेंगे वचन। वचन क्या होते हैं, वचन किसे कहते हैं, इनके कितने प्रकार होते हैं, इन सब के बारे में हम आज इस वीडियो के द्वारा जानेंगे। सबसे पहले हम इसकी परिभाषा देखते हैं। शब्द के जिस रूप से संख्या का बोध हो उसे वचन कहते हैं। वचन के कितने प्रकार होते हैं? वचन के दो प्रकार होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन की परिभाषा हम देखेंगे। शब्द के जिस रूप से एक ही वस्तु का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं। अर्थात जहाँ पर कोई भी वस्तु एक है वहाँ पर एक वचन होगा, उसे एक वचन कहते हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं गाय, ये एक है तो यहाँ पर एक वचन होगा। इसके बाद आप देखिए बहुवचन की परिभाषा। शब्द के जिस रूप से अनेकता का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। यहाँ पर देखिए अनेक गाय हैं तो ये बहुवचन का उदाहरण है। बहुवचन अर्थात बहुत सारे। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर अनेक गायें हैं, ये बहुवचन का उदाहरण है। धन्यवाद। आशा है आप इस वीडियो के द्वारा वचन को अच्छी तरह से समझ पाए होंगे।